तो finally हमें first official look मिल चुका है next OnePlus flagship smartphone का जो की होगा OnePlus 7 and यार this thing is amazing मतलब हम सब expect कर रहे थे कि इस पर हमें OnePlus 7 में एक punch hole camera देखने को मिलेगा पर thanks to these leaked images अब ये confirm हो चुका है कि OnePlus 7 में हमें एक bezel-less design देखने को मिलेगा जैसा कि आप इस leaked picture में देख सकते हैं तो ये leaked images post किया गया है slash leak के through और जैसा कि हम देख सकते हैं कि इसमें हमें 2 smartphone देखने को मिलता है जो कि run कर रहे है Oxygen OS जो smartphone right की तरफ है वो देखने में काफे similar लगता है OnePlus 6T के thanks to the water drop notch और अगर आप ध्यान से देखे तो आपको पता चलेगा कि इसके edges curve है ठीक Galaxy S9 जैसे और मुझे लगता है कि ये होगा OnePlus का 5G smartphone जो पिछले महीने company ने announce किया था क्योंकि इसका overall design architecture बिलकुल OnePlus 6T जैसा है with some basic improvements तो I think जादर chances ये हैं कि OnePlus का 5G smartphone हो क्योंकि OnePlus 5G smartphone के design में कोई major change नहीं करेगा क्योंकि कुछ महीनों में company को अपना major flagship smartphone OnePlus 7 भी launch करना है जिसमें हमें एक बिलकुल नया design देखने को मिलेगा तो चलिए बात कर लेते हैं OnePlus 7 की तो इस leaked picture में जो left वाला smartphone है वो होगा OnePlus 7 and yeah I am impressed with the design जैसा मैंने सोचा था ये उससे भी जादा अच्छा है देखने में तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें आपको कोई भी bezel नहीं देखने को मिलेगा और ये full bezel less smartphone होने वाला है इसके top में आपको एक बड़ा सा year piece देखने को मिल जाएगा और इसके edges curve होंगे ठीक Galaxy S9 जैसे और ये देखने में काफी कमाल का लगता है अब आप मेंसे कुछ लोग ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि इसका front camera कहा है तो अगर आप इस picture को ज़रा closely देखेंगे तो आपको एक additional space देखेगा at the top of the case जिस पर ये smartphone रखा है तो ये जो extra space है ये दिया गया है front camera के लिए और इसमें होंगे additional sensors अब जैसा कि इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो ये क्याना गलत नहीं होगा कि ये extra space दिया गया है एक slider mechanism के लिए तो मुझे ये लगता है कि OnePlus 7 में punch hole के बजाए हमें camera slider mechanism देखने को मिलेगा अब कुछ लोगों को हो सकता है ये पसंद भी आए पर शायद कुछ लोग इससे disappointed भी हो क्योंकि smartphones में moving parts का होना अच्छा माना नहीं जाता क्योंकि moving parts की वज़े से smartphone की durability काफी कम हो जाती है अब ये देखने वाली बात होगी कि OnePlus से slider mechanism को कैसे present करेगी OnePlus हो सकता है अपने 5G smartphone को MWC में showcase करे और मुझे नहीं लगता कि वो इस OnePlus 7 को भी showcase करेगी क्योंकि OnePlus अपने main flagship smartphone के लिए एक अलग से event करती है जो most probably होगा मे या फिर जून में अगर बात करें इसके specification की तो OnePlus ये पहली ही confirm कर चुकी है कि इसमें हमें Snapdragon का 855 processor देखने को मिलेगा जो कि Snapdragon का अब तक का सबसे powerful chipset होगा और ये 7 nanometer पर based है इसके अलावा इसमें हमें up to 10 GB of RAM देखने को मिल सकता है टीक OnePlus 60 McLaren Edition जैसा और ये run करेगा OnePlus का Oxygen OS जो की based होगा Android 9.0 Piper इसके अलावा इसमें हमें warp charge 30 और under display fingerprint scanner जैसी technology भी देखने को मिल जाएगी तो overall ये एक कमाल का smartphone होने बाला है अगर बात करें इसके release date की तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि OnePlus अपना annual event में या जून में करती है तो ये smartphone launch हो सकता है में या जून में बाकि अगर बात करें इसके pricing की तो OnePlus 7 की starting pricing हो गया around 40,000 इन रुपीज for the base variant अगर हम OnePlus की price increment की trend को follow करें तो तो यार क्या आप लोग excited हो OnePlus 7 के लिए मुझे comment section में ज़रूर बताना ऐसे और वीडियोज देखने के लिए channel को कर लो subscribe और वो bell icon भी दबा देना ताकि आप future के कोई भी वीडियोज को मिस ना कर पाए तो यार मेरा नाम है समीर और मैं मिलता हूँ अपको अपने अगले वीडियो में